Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 29th of August 2021. तो गाइस आज है तारीख 29 अगस्त 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है पनामा को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। अफगानिस्तान के बारे में फिर से चर्चा हो रही है। आपको मालूम होगा अफगानिस्तान एक ऐसी कंट्री बन चुका है जिसके बारे में दुनिया भर में चर्चा हो रही है। आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्राइसिस होते हुए नजर आएंगे। तालिबान का पूरी तरह से कंट्रोल हो चुका है, यहाँ के जो प्रेसिडेंट थे पहले वाले वो भाग चुके हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पर इस कंट्री के अंदर देखने को मिली हैं। अब इन इन सब चीज़ों को देखते हुए एक तरीके से इंडिया ने जो वीज़ा है वो भी कैंसिल किया, वीज़ा कैंसिल किया वो अलग बात है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या हो रहा है, जो 1500 अफगान आईसीसीआर स्कॉलर्स हैं आज के टाइम पर इनको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो यहाँ पर इसको हम लोग समझेंगे ये आईसीसीआर स्कॉलर्स कौन है। तो एक पर्सनैलिटी का यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया है, 27 साल के ये हैं, इनका नाम है शफीक सुल्तान। इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि ये एक तरीके से अफगान गवर्नमेंट में काम करते थे कस्टम्स डिपार्टमेंट के अंदर, और इनको क्या हुआ, आईसीसीआर का जो स्कॉलरशिप है वो प्राप्त हुआ, Indian council of cultural relation का जो स्कॉलरशिप है वो प्राप्त हुआ ताकि ये जो है अपनी कोर्सेज कर सकें। तो इन्होंने भारत में क्या करा, दिल्ली का जो जेएनयू है, जवाहरलाल यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, यहाँ से अपनी मास्टर्स डिग्री करी और फिर मास्टर्स डिग्री करने के बाद इन्होंने पीएचडी के लिए अप्लाई करा। नाउ पीएचडी के लिए अभी अप्लाई ही किया है, लेकिन इसके रिगार्डिंग जो हमारी गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया गया है अभी, तो आपको इसके बारे में ध्यान देना है। तो यहाँ पे बोला गया है कि अभी इन व्यक्ति को कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला है गवर्नमेंट की तरफ से, चाहे वो वीज़ा को लेकर हो या चाहे वो स्टिपेंड को लेकर हो, क्योंकि यहाँ पर क्या है, आईसीसीआर जो है ये स्कॉलरशिप देता है, तो ये स्कॉलरशिप तो प्रोवाइड करवाई गई थी पहले भी, लेकिन अफगानिस्तान में इतने क्राइसिस क्रिएट हुए हैं, इसकी वजह से अभी यहाँ पर इसका हमारी सरकार की तरफ से कोई रिस्पांस नहीं आया है, तो इसके बारे में आपको समझना है। तो ऐसे यहाँ पर और भी स्टूडेंट्स हैं, ऐसा यहाँ पे बोला गया इनके द्वारा, लगभग 400 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर अभी ग्रेजुएशन तो कर लिया है, लेकिन उन्होंने आगे की स्टडीज़ के लिए अप्लाई किया है कि वो आगे भी यहाँ पर पढ़ना चाहते हैं भारत के अंदर, लेकिन आईसीसीआर का जो स्कॉलरशिप वाला एक तरीके से ये स्कीम है, यहाँ पर एक तरीके से इनको इसका कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला है, ऐसा कहना है। उसके बाद 800 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको ये स्कॉलरशिप मिला था, ठीक है, कि इनका जो नया टर्म है वो स्टार्ट होने वाला था अगस्त के अंदर। ये लोग भी वेट कर रहे हैं कब इनके यहाँ पर वीज़ा हो, वीज़ा यहाँ पर मिले। उसके बाद आप कह सकते हो कब ये लोग आगे अपने कोर्स को परस्यू कर सके, तो ये लोग भी आज के टाइम पर वेट करते हुए नजर आएंगे। तो इसी चीज़ को यहाँ पर देखते हुए बोला है कि आज के टाइम पर इंडिया को इस चीज़ के रिगार्डिंग कुछ ना कुछ स्टेप्स उठाने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि काफ़ी हद तक परेशान आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आज के टाइम पर इंडिया के अंदर आकर कोर्स कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक तरीके से ये जो स्कॉलरशिप है ये वापस से प्रोवाइड करवानी पड़ेगी। और यहाँ पे स्टूडेंट्स का कहना यह है कि अभी वीज़ा को कैंसिल किया गया, लेकिन उसके बाद आप लोगों को मालूम होगा हमने ई वीज़ा को लॉन्च किया था। E visa, e emergency ex miscellaneous visa को हमने लॉन्च किया था ऑनलाइन। तो यहाँ पर कहना यह है स्टूडेंट्स का कि हम लोगों ने इसको अप्लाई तो कर दिया है, बट इसके रिगार्डिंग भी कोई ऐसा रिस्पॉन्स हम लोगों को नहीं देखने को मिल रहा है। तो यह है कुछ इन्फॉर्मेशन। तो इस थोड़ी सी जो प्रॉब्लम है इसको रिजॉल्व करने की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पर कहना है। ओके, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। उसके बाद अगला आर्टिकल, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आज का आर्टिकल ऑफ the day है। यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस छोटे से आर्टिकल में है, तो हम लोग समझेंगे अभी क्या हुआ है। हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने बोला India brought back people holy books from Afghanistan. देखो, भारत ने बहुत सारे लोगों को अफगानिस्तान से इवैक्यूएट किया, बहुत सारे लोगों को वापस से इंडिया के अंदर लेकर आए। उसी के साथ अफगानिस्तान से होली बुक्स को भी लेकर आया गया। होली बुक्स का मतलब यह है जो सैक्रेड श्री गुरु ग्रंथ साहिब हैं, इनको लाया गया। तो यहाँ पर हम लोग समझेंगे ये श्री गुरु ग्रंथ साहिब क्या हैं, इनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे आप कह सकते हो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने सैटरडे में बोला है इंडिया ने ना ही खाली अपने सिटीजन्स को वापस से बुलाया है, एक तरीके से अफगानिस्तान से एक तरीके से हमने वापस इवैक्यूएट किया है लोगों को, उसके साथ साथ जो सैक्रेड बुक्स हैं काफ़ी सारे यहाँ पर आप कह सकते हो जो सिखिज़्म है, सिखिज़्म के अंदर बहुत सारी पवित्र किताबें हैं, श्री गुरु ग्रंथ साहिब, ठीक है। तो इनको भी यहाँ पर एक तरीके से तेरह किताबें थीं ये अफगानिस्तान के अंदर, और ये तेरह जो फिजिकल कॉपी हैं इनमें से लगभग आज के टाइम पर भारत के अंदर दस आ चुकी हैं, सात पहले आ चुकी थी और तीन अभी लाई गई हैं, अभी यहाँ पर तीन लेकर आई गई हैं। तो अभी क्या हो चुका है, हमारे पास दस आ चुकी हैं, तीन जो है अभी भी अफगानिस्तान के अंदर है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये सारी चीज़ें बताई गई। उसके बाद यहाँ पर आ, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक तरीके से उद्घाटन किया किसका, जो रेनोवेट जलियांवाला बाग जो मेमोरियल है उसका भी यहाँ पर उद्घाटन किया गया है। एक तरीके से सेरेमनी आप कह सकते हो कि मनाई गई है। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं दो इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में, वो है जलियांवाला बाग मेमोरियल क्या है, ठीक है, जलियांवाला बाग जो इंसिडेंट हुआ था उसके बारे में चर्चा करेंगे, प्लस ये गुरु ग्रंथ साहिब क्या है इनके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा आर्टिकल से हट के कुछ चीज़ों को कवर करना पड़ेगा। ये स्वरूप ऑफ गुरु ग्रंथ साहिब, ये आर्टिकल आपका क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपका यूपीएससी सिलेबस में GS paper four plus GS paper one दोनों के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो आपको ध्यान देना है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि हाल ही में इंडिया ने अभी तीन स्वरूप ऑफ गुरु ग्रंथ, एक तरीके से जिसको हम लोग बोलते हैं सिख होली बुक, ये अफगानिस्तान से लेकर आए हैं, ठीक है। और लगभग आप कह सकते हो अभी भी यहाँ पर तीन अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिलेंगे। लगभग जो अफगानिस्तान के अंदर ये तेरह स्वरूप देखने को मिल जाएंगे आपको, जिसमें से दस अभी भारत के अंदर आ चुके हैं, तीन अभी भी अफगानिस्तान के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। सात पहले शिफ्ट कर दिए गए थे, तीन अभी यहाँ पर आए हैं जैसे लोगों को हमने बुलाया अफगानिस्तान से, बाकी जो तीन हैं वो आने वाले टाइम पर हम लोग देखते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर बोला गया है स्वरूप एग्जैक्टली क्या है, तो देखो स्वरूप एक फिजिकल कॉपी बोली गई है, जिनको यहाँ पर श्री गुरु ग्रंथ साहिब की एक फिजिकल कॉपी है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब को हम लोग बिर भी बोलते हैं, बी I R, ठीक है, पंजाबी में बिर बोला जाता है। और हर एक बिर के अंदर लगभग चौदह सौ तीस पेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, जिसको यहाँ पर रेफर किया गया है एज अ अंग, ठीक है। तो चौदह सौ तीस पेजेस के अंदर ये क्या क्या लिखा होगा आपको मालूम हो। देखो यहाँ पर आपको मालूम होगा कि सिखिज्म के अंदर आपको दस गुरुज देखने को मिलते हैं, ठीक है। जो दस गुरु हैं, अब इन दस गुरु ने अपनी बातें लिख रखी हैं यहाँ पर इन गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर, ठीक है, जिसको लगभग आपको मालूम होगा अब तो ग्यारहवां गुरु होना चाहिए, तो ग्यारहवां गुरु नहीं है, लेकिन यहाँ पर ग्यारहवें गुरु की जगह माना जाता है गुरु ग्रंथ साहिब ही अब गुरु हैं, ठीक है। तो गुरु ग्रंथ साहिब को एज अ लिविंग गुरु की तरह माना जाता है, आपको ध्यान रखना है। सिख लोग यहाँ पर मानते हैं कि गुरु ग्रंथ साहिब एक लिविंग गुरु हैं, ठीक है, और इनको बहुत ज़्यादा गुरु ग्रंथ साहिब को रेस्पेक्ट पे करी जाती है, इतनी रेस्पेक्ट की जाती है जितने एक गुरु का रेस्पेक्ट पे, पे की जाती है, आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ठीक है। तो ये बिलीव करते हैं कि ये जो दस गुरुज़ हैं, ठीक है, आपको मालूम होगा दस गुरुज़ के बारे में, तो इनकी जो भी सेम स्पिरिट है, ये सारी चीज़ें सब यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे बहुत कुछ लिखा गया है, जैसे गुरु अर्जन देव हो गए, ये पांचवें सिख मास्टर थे, इन्होंने यहाँ पर जो फर्स्ट बीर थी उसको कंपाइल किया गुरु ग्रंथ साहिब की छः सौ चार, सोलह सौ चार में, सिक्सटीन ज़ीरो फोर के अंदर। फिर जो गुरु ग्रंथ साहिब है फिर इसको इंस्टॉल किया गोल्डन टेम्पल के अंदर अमृतसर में। उसके बाद जो गुरु गोबिंद सिंह जी थे, आपको मालूम होगा ये दसवें सिख मास्टर थे, इन्होंने जो है अपने फादर के साथ मिलकर, और उनके फादर कौन थे, वो थे गुरु तेग बहादुर, ये नवे मास्टर थे, ठीक है। तो इन्होंने साथ में मिलकर एक तरीके से बिर को कंपाइल किया था। सेकंड और लास्ट टाइम यहाँ पर इस बिर को कंपाइल किया गया था, तो आपको ध्यान रखना है। इसके अंदर बहुत सारी बातें लिखी गई हैं हमारे गुरुओं के द्वारा, तो यहाँ पर सिख गुरुओं के द्वारा, तो आपको ध्यान रखना है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताया गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो गुरु ग्रंथ साहिब हैं इनको ट्रीट किया जाता है, एक रिस्पेक्ट दी जाती है as a living guru, okay. तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप लोगों को मालूम होना चाहिए अपने कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आपका क्वेश्चन ये होगा, ये जो एक तरीके से स्वरूप है कहाँ पे रखा जाएगा, तो जो गुरुद्वारा है वहाँ पर एक सेपरेट अलग से रेस्टिंग प्लेस होती थी स्वरूप के लिए, ठीक है, एक तरीके जिसको हम लोग रेस्टिंग प्लेस बोलते हैं, सुख आसन स्थान, ठीक है, या फिर सकंड। अब यहाँ पर क्या है, सचखंड। तो एक तरीके से यहाँ पर ये ऐसी जगह है जहाँ पर गुरु रेस्ट करते हैं रात में, तो आप कह सकते हो वहीं पर ये स्वरूप को रखा जाता है। फिर उसके बाद मॉर्निंग में जो स्वरूप है अगेन इंस्टॉल कर दिया जाता है सेरेमनी पर, जिसको हम लोग प्रकाश बोलते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। As a mark of respect, यानी रेस्पेक्ट देते हुए जब यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब, ये जो बिर है, बिर ऑफ गुरु ग्रंथ साहिब, इनको सर पर रख के कैरी किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है, ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। नाउ अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन अगले आर्टिकल से पहले हमने डिस्कस किया, अभी यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया है गुरु ग्रंथ साहिब के बारे में, उसके बाद हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया है जलियांवाला बाग के बारे में। तो जलियांवाला बाग इंसिडेंट क्या था, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। जलियांवाला बाग मैसेकर, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा हत्याकांड था हमारे हिस्ट्री का। तो यह आर्टिकल आपका G S paper one modern Indian history, Indian national movement के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये सब टॉपिक आपके सिलेबस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने उद्घाटन किया है एक तरीके से नया रिनोवेट जलियांवाला बाग कॉम्प्लेक्स और म्यूजियम बनाया गया अमृतसर पंजाब के अंदर, तो इसका उद्घाटन किया गया है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, जो कॉम्प्लेक्स है ये एक मेमोरियल, एक मेमोरी के तौर पर रखा गया है, एक डेडिकेट किया गया है उन लोगों को जिन लोगों को मारा गया था इस जलियांवाला बाग मैसेकर के अंदर। इस हत्याकांड में बहुत सारे लोगों को मारा गया था। ये मैसेकर हुआ था तेरह अप्रैल 1999 में। कहाँ पर एक तरीके से ये किसी के ऑर्डर पर किया गया था, वो ऑर्डर था, वो ऑर्डर था brigadier general Reginald Edward Dyer का, ठीक है। तो इसके ऑर्डर पे बहुत सारे लोगों को मारा गया, ठीक है। तो आप कह सकते हो बहुत सारे लोगों की जो जान गई है उनको एक तरीके से मेमोरी की तरह याद रखने के लिए हमने ये चीज़ का उद्घाटन किया है। उसके बाद ये जो ट्रेजेडी है इसको एक मैसेकर ऑफ अमृतसर भी बोला जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर बहुत कुछ देखने को मिला था इस पूरे मैसेकर के अंदर। तो यहाँ पर एक तरीके से जो ब्रिटिश थे, ब्रिटिश ट्रूप्स थे जो कि जनरल डायर के अंडर में आते थे, उन ब्रिटिश जवानों ने ओपन फायर कर दी थी यहाँ पर ऐसी क्राउड के ऊपर जिनके पास कोई हथियार नहीं था, ठीक है। ऐसी क्राउड जो कि एक बाग के अंदर थी, वहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो ओपन फायर कर दी सभी लोगों के ऊपर। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बारे में। तो ये जो इवेंट है, ये जो मैसेकर है, ये कब हुआ था? अप्रैल 1999 में, तो आप 1919 में, तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया ये जो इंसिडेंट हुआ है ना, इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स थे। वर्ल्ड वॉर वन चल रहा था 1914 से लेकर 1918 तक, ठीक है। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थे उन्होंने एक सीरीज़ वगैरह एनेक्ट करी थी, और एक तरीके से यहाँ पर क्या हुआ था, तो ब्रिटिशर ने एक सीरीज़ नेट करी जहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ को कॉम्बैट किया जा रहा था। उसके बाद यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, और भी जैसे रॉलेट एक्ट आया था, तो इसको हम लोग revolutionary crimes act of 1999, 1919 popularly known as Rowlatt act भी बोला जाता है, इसको ब्लैक एक्ट भी बोला जाता है, जिसको पास किया गया था 10 मार्च 1919 में। आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर क्या हुआ था, जो गवर्नमेंट है यहाँ पर इन्होंने क्या करा कि मान लो कोई भी व्यक्ति है उसको सज़ा दी जा सकती है एक तरीके से बिना किसी ट्रायल के यहाँ पे सज़ा दी जा, दी जा सकती है, उसके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए जा सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा था।
फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो इस मैसेकर के पीछे और भी बहुत सारे कारण आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे बोला गया तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में एक बहुत बड़ी भीड़ थी, लगभग दस हज़ार आदमी थे, उसमें वेमेन थी, बच्चे थे, ठीक है। दस हज़ार लोगों की यहाँ पर ये भीड़ थी, ये सब जलियांवाला बाग के अंदर इकट्ठे हुए, ठीक है। और यहाँ पर उन्होंने रिक्वेस्ट करी कि जो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू हैं और साथ ही साथ डॉक्टर सत्यपाल जी हैं, इनको रिलीज़ कर दिया जाए, इनकी रिलीज़ कर, इनको रिलीज़ करने की मांग करी जा रही थी। दो प्रोमिनेंट लीड, ये जो दोनों प्रोमिनेंट लीडर्स के मैंने नाम लिए हैं, ये दोनों एक सिंबल थे हिंदू मुस्लिम यूनिटी के, ठीक है। हिंदू मुस्लिम को एक करके यहाँ पर ये लोग चल रहे थे। एक तरीके से यहाँ पर इन सब चीज़ों को देखते हुए एक पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा था। रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा था, क्योंकि रॉलेट एक्ट के अंदर ऐसी चीज़ें थी कि जो ब्रिटिशर्स थे ये लोग, ये लोग बिना किसी ट्रायल के किसी भी लोग को अरेस्ट कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं, उसके ऊपर सेडिशन चार्जेस वगैरह भी लगाए जा रहे थे, देशद्रोह के चार्जेस लगाए जा रहे थे, मार दिया जा रहा था उनको, जेल में डाला जा रहा था, ये सब चीज़ें देखने को मिल रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोटेस्ट भी चल रहा था, शांति से प्रोटेस्ट कर रहे थे सब लोग। यहाँ पर बहुत सारे लोगों को फिर अरेस्ट भी किया गया, ऐसा बोला गया। और आप कह सकते हो ब्रिगेडियर जनरल डायर, जब यहाँ पर इनको आप कह सकते हो कि पता चला कि यहाँ पर लोग ऐसे प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हैं, इन्होंने अपने ट्रूप्स वगैरह सब कुछ फैला दिए, यहाँ पे जवान फैला दिए सारे ब्रिटिशर्स जो ट्रूप्स थे, और ओपन फायर यहाँ पे कर दी उस पार्क के अंदर, ठीक है। उस जलियांवाले बाग के अंदर जितने भी लोग इकट्ठे हुए थे सब प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनके ऊपर फायरिंग कर दी और उन उन सारे लोगों के पास कोई हथियार नहीं, कोई कुछ भी नहीं था, और इसमें लगभग बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ इनोसेंट लोगों की जान गई थी, ऐसा यहाँ पर बोला गया। ये जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट है, इसके बाद बहुत कुछ चीज़ें हम लोगों को देखने को मिली हैं, जैसे कि महात्मा गांधी जी ने एक तरीके से टाइटल दिया कैसर ए हिंद का, आपको मालूम होगा, ठीक है। और एक तरीके से यहाँ पर फिर उसका पूरी तरह से कोशिश करी गई ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाने की, बहुत ज़्यादा बुरा इंसिडेंट यहाँ पर क्रिएट हो चुका था, तो ऐसा यहाँ पर बताया गया है। ओके, then यहाँ पर क्या हुआ, चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस में जब ये सब मैसेकर वगैरह पूरा हो चुका था तो डिसऑर्डर्स इंक्वायरी कमेटी को बनाया गया, और वो जो कमेटी है वो बनाई गई ताकि जो वो इंक्वायर कर सके, इंक्वायरी कर सके इस पूरे के पूरे हत्याकांड के बारे में, और उस कमेटी को बाद में बोला गया हंटर कमीशन। ओके, तो यहाँ पर आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ये हंटर कमीशन नाम एक और एक, एक तरीके से व्यक्ति के नाम पे दिया गया जिसका नाम था लॉर्ड विलियम हंटर। ओके, तो आपको ध्यान रखना है, ये कुछ चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, ये सब आप डिटेल में पढ़ोगे जब आप लोग हिस्ट्री पढ़ोगे। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैंने एक छोटा सा ओवरव्यू ही दिया है। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा और भी प्रोटेस्ट हुए एक तरीके से हमारे जो है महात्मा गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वगैरह भी चलाया उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ बाईस तक, ठीक है। यहाँ पर कि हम लोग अब ब्रिटिशर्स के साथ कोई भी कोऑपरेशन नहीं करने वाले, और भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें चलाई, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पर जिसका जो एंड हुआ वो ब्रिटिश रूल यहाँ से ख़त्म होता हुआ नजर आया भारत के अंदर से। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी, तो आपको याद रखना है जलियांवाला बाग मैसेकर के बारे में। तो मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा ओवरव्यू दिया है, यहाँ पर बहुत कुछ जानने के लिए, लेकिन यहाँ पर क्या है हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आप हिस्ट्री पढ़ोगे, डिटेल में पढ़ोगे, स्टैटिक पोर्शन पढ़ोगे, तो वहाँ पर आपको डिटेल में सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बात करता है Gujarat to contest stay on conversion law. आज के टाइम पर आपको मालूम होगा गुजरात के अंदर एक तरीके से लॉ पास किया गया है, गुजरात Freedom of religion amendment act 2021। अब यहाँ पर ये कोशिश की जा रही है, जो ये कन्वर्जन होता है एक तरीके से बहुत सारी ऐसी जगह पर देखने को मिलता है जहाँ पर जो मेल या फीमेल हैं, जो मेल है वो यहाँ पर कोशिश करता है जो फीमेल है उसको कन्वर्ट करने की, उसका जो रिलीजन है वो बदलवाने की कोशिश करता है। तो ज़बरदस्ती जो रिलीजन बदलवाया जा रहा है लोगों के द्वारा, उस चीज़ को रोकने के लिए यहाँ पर एक एक्ट है गुजरात के अंदर, Gujarat freedom of religion amendment act 2021। ठीक है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर इसको लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है। हाई कोर्ट के अंदर काफ़ी सारे पिटीशन वगैरह डाले गए थे, इसके ऊपर अभी स्टे भी लग गया इस एक्ट के ऊपर। लेकिन गुजरात यहाँ पर ये बोलता है, गुजरात के सीएम ये बोलते हैं कि ये लोग स्टॉप करने वाले हैं, मतलब रोकेंगे, जो ये फोर्सफुली कन्वर्जन होता है इसको डेफिनेटली रोका ही जाएगा। ठीक है, जो ज़बरदस्ती यहाँ पर कन्वर्ट करा जाता है एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में व्यक्ति को, वो यहाँ पर रोकने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये आर्टिकल आपका GS paper one plus GS paper two दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जब आप सिलेबस देखोगे तो सिलेबस के अंदर एक टॉपिक है सोशल इश्यूज़ का, इंडियन पॉलिटी का, वहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। Anti conversion law Gujarat, context क्या है मैंने अभी आप लोगों को बता दिया क्या चल रहा है। गुजरात यहाँ पर पूरी तरह से चाहता है कि जो फोर्सफुल कन्वर्जन हो रहा है इसको रोका जा सके। इशू ये है, ये आज के टाइम पर बहुत सारे पिटिशंस वगैरह भी डाल दिए गए हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट ने अभी हाल ही में इसके ऊपर स्टे ऑर्डर लगा दिया गया था, लगा दिया था कि अभी के लिए इस एक्ट को रोक दो, लेकिन गुजरात यहाँ पर कह रहा है नहीं रोकेंगे। Gujarat freedom of religion amendment act 2021 ये है क्या, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पे मान लो कोई व्यक्ति ज़बरदस्ती किसी दूसरे व्यक्ति का एक तरीके से रिलीजन बदलवाता है, उससे फिर उसे बहला फुसला के उसका रिलीजन बदलवाता है, ठीक है, या ज़बरदस्ती रिलीजन बदलवाता है ताकि वो शादी कर ले, और उसके बाद आप कह सकते हो या फिर शादी करने के बाद रिलीजन बदलवाता है। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, फ्रॉड तरीके से यहाँ पर रिलीजियस कन्वर्जन जो होता है तो उसको रोकने का काम करता है ये एक्ट। और अगर कोई ज़बरदस्ती ये काम करेगा तो उसको तीन से दस साल की जेल हो जाएगी, ऐसे यहाँ पर बताया गया। ओके, और यहाँ पर इससे पहले गुजरात के अंदर यह एक्ट था Gujarat freedom of religion act 2003, ठीक है, उसको अमेंड करके अभी यहाँ पर 2021 वाला ये एक्ट बनाया गया है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। यहाँ पे होता क्या है, बहुत सारी जो वेमेंस हैं उनको एक तरीके से बहला फुसला के एक तरीके से यहाँ पर उनका रिलीजन बदलवा के शादी कर ली जाती है, उनका रिलीजन चेंज करवाया जाता है। तो यहाँ पर जो रिलीजन कन्वर्जन है इसको रोका जाएगा। तो ध्यान से रखना, ध्यान से सुनना, फोर्सफुली की बात हो रही है, यानी ज़बरदस्ती अगर कोई रिलीजन चेंज करवाएगा तो ही यहाँ पर इसको रोका जाएगा, अदरवाइज़ किसी की मर्ज़ी है तो वो यहाँ पर वो कर सकते हैं। उसके बाद ये जो नया लॉ है इसके साथ काफ़ी सारे इश्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे। इश्यूज़ यहाँ पर ये देखने को मिलेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने मैरिज को लेकर कुछ चीज़ें बताई हैं। अब वो क्या है वो मैं आगे बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर बोला ये जा रहा है जो ये लॉ है ना इसके रिगार्डिंग इशू यह है कि लोगों के पास अपना खुद का मतलब right to practice any religion, यह हमारा संविधान बोलता है कि व्यक्ति कोई सा भी रिलीजन प्रैक्टिस कर सकता है, तो कहीं ना कहीं इस, इस चीज़ के ऊपर रोक लगाता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। उसके बाद आ, सुप्रीम कोर्ट ने मैरिज के ऊपर क्या बोला है, तो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले यहाँ पर मैरिज के ऊपर एक चीज़ बोली थी कि देखो ये इंसान के ऊपर है, right to choose a life partner, ये जो हक है ये उसके पास है। हर एक व्यक्ति के पास right to choose a life partner है, कोई भी व्यक्ति अपने लाइफ पार्टनर को चूज़ कर सकता है, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत पहले बोल दिया था, तो आपको ध्यान रखना है। उसका यहाँ पर बोला गया कि ज़रूरत क्या है, देखो ज़रूरत यह है कि जो भी ये कन्वर्जन लॉ है, ठीक है, एंटी कन्वर्जन लॉ है, इसको आप लोग लागू तो कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर क्या होना चाहिए, किसी भी पर्सन की विल के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। मान लो कोई व्यक्ति चाह रहा है कि हाँ अपने रिलीजन को चेंज करना, अपने रिलीजन को कन्वर्ट करना दूसरे रिलीजन में, तो वो कर सके, तो वो आगे आराम से ईजिली कर सके, इस चीज़ के ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। ओके, तो आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ यहाँ पे बोला एंटी कन्वर्जन लॉ के रिगार्डिंग आपको जो है लोगों को एडुकेट वगैरह भी करना पड़ेगा, बहुत सारे लोगों को, ठीक है, आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा इसके प्रोविजंस वगैरह क्या हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ फोर्सफुल कन्वर्जन को डाला गया है और उसके बाद यहाँ पर जो बहुत सारे लोगों को बहला फुसला के उनका रिलीजन चेंज करवा लिया जाता है, उन चीज़ों को डाला गया है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर गुजरात इस लॉ को लेकर खड़ा हुआ है, गुजरात कराया हम लोग डेफिनेटली, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारी दिक्कत आ रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये आ रही हैं कि बोला जा रहा है इस लॉ को रोक दो, ठीक है, इसको अभी के लिए स्टे कर दो, तो लेकिन यहाँ पे गुजरात के सीएम ने बोला है कि हम लोग डेफिनेटली जो ये फोर्सफुली कन्वर्जन हो रहा है इसको हम लोग रोकने वाले हैं अपना ये लॉ इस्तेमाल करने के। ओके, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे चर्चा हो रही है जो दिल्ली गवर्नमेंट है उन्होंने नॉमिनेट कर लिया है तीन डॉक्टर्स को, मतलब तीन डॉक्टर के नाम बाहर ला, ला चुके हैं जिनको पद्मा अवार्ड्स के लिए आगे नॉमिनेट किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है पद्मा अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट किया गया है तीन डॉक्टर्स को। अभी यहाँ पर ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, जानने की ज़रूरत यह है ये पद्मा अवार्ड्स होते क्या हैं एग्जैक्टली। ओके, क्योंकि यहाँ पर आज के टाइम पर कोविड के टाइम पर डॉक्टर्स ने काफ़ी बढ़िया काम किया है, हेल्थ केयर वर्कर्स ने बहुत अच्छा काम किया है, तो इन चीज़ों को देखते हुए दिल्ली सरकार ने नॉमिनेट किया तीन डॉक्टर्स के नाम। पद्मा अवार्ड्स ये जो आर्टिकल है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है, plus GS paper two human resource के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बैकग्राउंड की बात करें तो पद्मा अवार्ड्स को अनाउंस किया गया है annually on a Republic Day, 26 जनवरी को यहाँ पर अनाउंस किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद यहाँ पर अनाउंस किया गया था, ये किया गया था 19, एक तरीके से जो पद्मा अवार्ड्स है इनको 1954 में इंस्टीट्यूट किया गया और बोला जाता है ये पूरे हमारे भारत का एक one of the highest civilian honour बोला जाता है, लोगों को जो ऑनर किया जाता है एक हाईएस्ट नंबर पर यहाँ पर इस अवार्ड को गिना जाता है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यह है कि मान लो किसी व्यक्ति ने बहुत कुछ अचीव किया है, ठीक है, जो कि एक तरीके से काबिल तारीफ़ है, तो उसको यहाँ पर रिकग्निशन करने के लिए ये पद्मा अवार्ड्स दिया जाता है। कैटेगरीज होती हैं अलग अलग पद्मा अवार्ड्स की, तो आपको ध्यान रखना है। ये जो अवार्ड है तीन कैटेगरीज के अंदर बांटे जाते हैं। पद्मा अवार्ड्स में एक होता है सबसे टॉप पर पद्म विभूषण, उसके बाद होता है पद्म भूषण, देन उसके बाद एट दी थर्ड लेवल पर होता है पद्मश्री। तो आपको ध्यान रखना है पद्म जो विभूषण होता है ये इस व्यक्ति के लिए होता है जिसने बिल्कुल एक्सेप्शनल वर्क किया है, जो कि दूसरा कर ही नहीं सकता, काफ़ी बेहतरीन तरीके से काम किया है उसने अपने लाइफ के अंदर, बहुत लोगों को इंस्पायर किया है, बहुत अलग से काम किया है। उसके बाद पद्म भूषण अवार्ड भी यहाँ पर ऐसे ही बोला जाता है और उसके बाद यहाँ पर पद्मश्री अवार्ड भी यहाँ पर इन्हीं चीज़ों के लिए दिया जाता है। आपको ध्यान रखना है इन तीनों अवार्ड्स में से जो सबसे उच्च लेवल पर है वो है पद्म विभूषण, ठीक है, एक हाईएस्ट बोला जाता है इस पूरे के पूरे चेन के अंदर कि पद्म विभूषण है सबसे टॉप पर, उसके बाद पद्म भूषण है, देन उसके बाद पद्मश्री है।
अब यहाँ पर बात करते हैं ये जो अवार्ड है किन लोगों को एग्जैक्टली दिया जाता है। तो बहुत सारे लोगों को दिया जाता है जो कि अपने जो एक तरीके से प्रोफेशन है उसमें एकदम अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं, चाहे वो आर्ट हो, social work, public affair, science, engineering, trade industry, medicine, literature, education, sports, civil service. तो यहाँ पर कोई सा भी ये हो सकता है अपनी फील्ड के अंदर काफ़ी बेहतरीन तरीके से वो इंसान वर्क कर रहा हो। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है तो किस व्यक्ति को ये अवार्ड मिलेगा, एलिजिबिलिटी क्या है। तो देखो हर किसी व्यक्ति को ये अवार्ड मिल सकता है, यहाँ पर कोई भेदभाव नहीं है, चाहे वो रेस, ऑक्यूपेशन, पोजीशन, सेक्स को लेकर कोई भेदभाव नहीं है, सभी यहाँ पर एलिजिबल हैं इस अवार्ड को लेने के लिए। काम करना है बेहतर और उसके बाद यहाँ पर ये अवार्ड भी ले सकता है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो उसके लिए कमेटी बनाई जाती है, पद्मा अवार्ड्स कमेटी। तो यहाँ पर एक तरीके से रिकमेंड करती है और आप कह सकते हो ये पद्मा अवार्ड्स कमेटी के द्वारा यहाँ पे बनाया गया है। और फिर इस कमेटी को एक तरीके से बनाया किसने है, हमारे प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं। हर साल यहाँ पे कमेटी बनाई जाती है, फिर उसके बाद यहाँ पर ये कमेटी डिसाइड करती है, तो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर अवार्ड कौन देता है एग्जैक्टली, तो ये जो अवार्ड है ये प्रेजेंट किया जाता है हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ये कौन से महीने में दिया जाता है, मार्च और अप्रैल में, मार्च और अप्रैल के महीने में हर साल यहाँ पर ये अवार्ड दिया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। ओके, तो अभी नॉमिनेट करे गए नाम, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आता है एक छोटा सा आर्टिकल। आर्टिकल में चर्चा हो रही है why are hydro power projects in the Himalayas risky. तो हिमालयाज के अंदर जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं ये इतने रिस्की क्यों हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं, डैम्स का कंस्ट्रक्शन करके, ये सब इतने रिस्की क्यों हैं। देखो यहाँ पर मैं डायरेक्टली टू द पॉइंट बात करने वाला हूँ, यहाँ पे आधी बकवास है, यहाँ पे टू द पॉइंट ये बोली गई है। ये जो प्रोजेक्ट्स हैं आज के टाइम पर ये इतने चैलेंजेस क्यों फेस करते हैं, सबसे बड़ी दिक्कत है एनवायरमेंटल प्रॉब्लम। एनवायरमेंटल प्रॉब्लम क्या आज के टाइम पर ग्लोबल वार्मिंग आपको देखने को मिलेगी। ग्लोबल वार्मिंग मतलब हमारा टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, टेम्परेचर बढ़ेगा, हिमालय क्या होंगे, पिघलेंगे। हिमालय पिघल रहे हैं, बर्फ़ पिघल रही है, ग्लेशियर हमारी मेल्ट हो रही है, बह कर नीचे आएंगी, ठीक है। अब बह कर नीचे आएंगी तो वो प्रोजेक्ट भी तबाह हो जाता है। ऐसे ही हमने इंसिडेंट और भी बहुत सारे देखे हैं। और यहाँ पर रेनफॉल हो रही है, एवलांचेस देखने को मिल जाते हैं, क्लाउड बर्स्ट देखने को मिल जाता है, और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ ऐसी देखने को मिल जाती हैं जिसकी वजह से ये प्रोजेक्ट को खतरा है। साथ ही साथ जो लॉस ऑफ लाइवलीहुड है उसको भी काफ़ी हद तक मतलब ये लॉस ऑफ लाइवलीहुड भी हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है, बहुत सारे लोगों की जान भी जाती है। अभी हमने कुछ टाइम पहले यहाँ पर एक एवलांच देखा था, आपको मालूम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया जो ये एक तरीके से एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स का कहना यह है, ये आज के टाइम पर ग्लोबल वार्मिंग बहुत बहुत बड़ा रीज़न है। इससे क्या हो रहा है, एक तरीके से नंबर और जो ग्लेशियर लेक्स हैं वो वगैरह बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं, और जो माउंटेन स्लोप्स हैं वो एक तरीके से जो उनकी स्टेबिलिटी है वो कमज़ोर हो चुकी है। माउंटेन स्लोप्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, लैंडस्लाइड देखने को मिल जाता है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर गर्मी इतनी बढ़ रही है और ये सब हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से, जो ये टेम्परेचर है इसको बढ़ने की वजह से ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं। उसकी वजह से क्या होता है, तो यहाँ पर ऊपर से अगर ये चीज़ें बहती हुई आएंगी, ठीक है, या फिर लैंडस्लाइड होती हुई नज़र आती है, क्लाउड आउटबर्स्ट होता है, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा खतरनाक तरीके से डैमेज हो सकते हैं, ऐसा बोला गया है। तो यहाँ पर ये प्रोजेक्ट्स रिस्की हो सकते हैं। तो अब क्वेश्चन ये होगा, तो यार ये लोग जब हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नहीं बना रहे, तो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह कैसे जनरेट करेंगे, इसके, इसको इन जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं इनको रिजॉल्व कैसे किया जा सकता है। इन कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहला स्टेप तो आपको ये ध्यान रखना है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन, ठीक है, अपने पर्यावरण को प्रोटेक्ट करना है। अगर आप लोग एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की तरफ बढ़ोगे, क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करोगे, तो ऑब्वियस सी बात है चीज़ें स्टेबल हो जाएंगी, चीज़ें रुक जाएंगी, तो आप अपना काम आगे कर सकते हो। दूसरी चीज़ यहाँ पर अगर आप लोग एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के ऊपर ध्यान दे नहीं सकते और दे भी नहीं रहे हैं, हमने यही चीज़ें देख रहे हैं, तो उसके बाद क्या हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी को परचेज़ कर सकते हो दूस-, थोड़ी दूसरी जगह से, ठीक है। लगभग बोला गया है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को परचेज़ भी किया गया है, एक हज़ार करोड़ रुपए एनुअली यहाँ पर लगाए जाएंगे इलेक्ट्रिसिटी को परचेज़ करने में, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ठीक है। जो उत्तराखंड की सरकार है उन्होंने बोला यहाँ पर ये लगभग पैसा पे भी करते हैं, एक हज़ार करोड़ रुपए एनुअली यहाँ पे पे करते हैं ताकि जो परचेज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इसी की वजह से बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं वो कैंसिल वगैरह देखने को मिल जाएंगे। यही चीज़ को हम लोग आगे भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बोला गया कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स ये हिमालय के अंदर क्यों रिस्की है, इसके पीछे वन ऑफ द कारण है वो है क्लाइमेट चेंज। ओके, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर छोटे-छोटे आर्टिकल्स हैं दो। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, ऐसे हम लोग समझेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि ज़्यादा कुछ यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर एम्प्लॉयर से बोला, एम्प्लॉयर कौन है जो कि जॉब पर रखेगा, किसको, एम्प्लॉय को, ठीक है। एम्प्लॉयर है जो कि जॉब क्रिएटर है, जॉब क्रिएट कर रहा है और एम्प्लॉय इसके अंडर में काम कर रहा है। तो एम्प्लॉयर से बोला कि आप लोगों को ऐसे व्यक्ति को हायर नहीं करना जिसका रिकॉर्ड ऑफ वायलेंस है, मतलब जिसका रिकॉर्ड में जो हिंसा क्रिएट कर रहा है, ठीक है, उसके ऊपर बहुत सारे क्रिमिनल चार्जेस वगैरह भी हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, ऐसे व्यक्ति को अपॉइंट एक तरीके से नहीं करना है, उस ऐसे व्यक्ति को हायर नहीं करना है अपनी जॉब्स के अंदर, ऐसा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। ओके, तो मतलब छोटा साइज़ को ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, ज़्यादा डिटेल होगी तो डेफिनेटली मैं बताऊंगा वहाँ पर, जैसा आप लोग हम लोगों ने देखा है, जो भी सिलेबस के अंदर रिलेट होगा तो। और हाँ, एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि देखो जो ये daily current affair video daily basis पर अपलोड हो रहा है ना, डेली बेसिस पर, उसको ज़रूर देखा करो क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है। डेफिनेटली मैंने वो वीडियो चालीस से पैंतालीस मिनट का कर दिया है, उसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हम डिस्कस करते हैं। जो आर्टिकल द हिंदू के अंदर भी नहीं आते हैं या फिर इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आता है, लाइवमेंट के अंदर आता है या फिर पीआईबी के अंदर आता है, तो वो आर्टिकल भी हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। इनफैक्ट मैं आपसे ये बोलना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर वाला वीडियो आप फॉलो कर ही रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ये आप फॉलो करते रहो। साथ ही साथ अगर आप लोग Daily Current Affairs वाला वीडियो भी फॉलो कर लेते हो तो आपको और Current Affairs में कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं सिलेबस से रिलेट करके चल रहा हूँ, सारे जो इतने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं अलग अलग जगह से ले रहा हूँ, तो यहाँ पर सब चीज़ें यहाँ पर इन दोनों वीडियो के अंदर कवर हो जाती है। तो दोनों वीडियो को फोकस करते हुए चलो। और Daily Current Affairs वाला वीडियो आज के टाइम पर बहुत बेस्ट वीडियो चल रहा है, एक बार ज़रूर जाकर देखना, ठीक है, उसको भी जाकर ज़रूर देखा करो, बहुत इंपॉर्टेंट वो हो चुका है। ओके, देन उसके बाद वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, मैं कहना भूल गया पहले स्टार्टिंग में, तो वीडियो को लाइक करने के लिए कोई चार्ज नहीं जाता यार, तो एक छोटा सा लाइक कर सकते हो, लाइक करके सपोर्ट कर सकते हो। लाइक करोगे वीडियो को, वीडियो ज़्यादातर लोग तक रीच कर सकता है। तो यहाँ पर मेरी कोशिश ये होती है मैं आर्टिकल के रिगार्डिंग आपको बहुत सारे नोट्स प्रोवाइड करवा सकूँ, तो मैं वो काम करता भी हूँ, तो उसको सपोर्ट करने के लिए आप वीडियो को बस और बस एक लाइक they सकते हो। ओके, यहाँ पर सेकेंड आर्टिकल बात करता है जो इंडियन पायलट्स हैं वो एक तरीके से रिटर्न कर रहे हैं, रिटर्न करेंगे रशिया में जल्दी अपने कस्टमाइज स्पेस सूट्स लेने के लिए, तो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मतलब आर्टिकल में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन, ज़्यादा बेहतरीन इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि हम लोग एक तरीके से एग्जाम के पर्सपेक्टिव से याद रखें। तो इस साल मार्च की बात है, लगभग चार इंडियन एयरफोर्स ऑफिसर्स थे जिन्होंने अपनी एक लंबी सी ट्रेनिंग पूरी करी है, कहाँ पर, रशियन स्पेस अकेडमी के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो ट्रेनिंग है किस चीज़ को लेकर है, इंडिया का जो गगनयान ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम है इसको लेकर यहाँ पर ये ट्रेनिंग चल रही थी। तो यहाँ पर एक तरीके से ट्रेनिंग दी गई इन इंडियन एयरफोर्स ऑफिसर्स को, तो इनकी ट्रेनिंग तो पूरी हो चुकी है। अब यहाँ पर क्या है, ये लोग आ गए वापस। अब क्या होने वाला है, ये लोग वापस से रशिया जाने वाले हैं ऐसा बोला गया। रशिया क्यों जाएंगे, क्योंकि उनको अपने स्पेस सूट चाहिए। स्पेस सूट यहाँ पर मिलने वाले हैं इनको as made as per individual specification. इस तरीके से स्पेस सूट की जो है सिलाई होगी इनके, तो यहाँ पर अपना मेजरमेंट वगैरह देंगे, तो आपको ध्यान रखना है। स्पेस सूट क्या करेगा, ये जो एस्ट्रोनॉट्स हैं इनको एक्सट्रीम टेम्परेचर या वैक्यूम से प्रोटेक्ट करेगा, तो आपको ध्यान रखना है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर इंडिया और रशिया के कॉपरेशन के बारे में बात करी गई। अगर हम बात करें स्पेस सेक्टर के अंदर, दोनों का कॉपरेशन एक अल्टीमेट लेवल पर है, दोनों कंट्रीज़ स्पेस सेक्टर में बहुत अच्छी तरीके से काम कर रही हैं। प्लस उसके बाद ये भी बोला गया डिफेंस सेक्टर में भी जो दोनों कंट्रीज़ है उनका रोल काफ़ी बेहतरीन तरीके से बढ़ता हुआ नजर आएगा। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर एक छोटे छोटे आर्टिकल हैं, संडे में मतलब ज़्यादा आर्टिकल आते नहीं हैं, आज तो पेज नंबर वन पे कुछ अच्छे आर्टिकल आ गए, वो हमने डिस्कस कर लिए डिटेल में। उसके बाद आएंगे पेज नंबर नाइन के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल है, चर्चा करी जा रही है, जो यूएस ड्रोन स्ट्राइक है ये इसने टारगेट किया आईएस को इन अफगानिस्तान। देखो अफगानिस्तान के अंदर यूएस ने एक तरीके से एक स्ट्राइक करी है, तो आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर क्या है कि यूएस ने जो स्ट्राइक करी है इसमें, इस स्ट्राइक में लगभग जो आईएसआईएस के है, ठीक है, इसको यहाँ पर बोला है खुरासन, ठीक है, एक तरीके से जो यहाँ पर प्लानर्स थे, फैसिलिटेटर्स थे, लगभग दो ये टेररिस्ट मारे गए हैं, ऐसा यहाँ पे बोला गया। अब ऐसा क्यों किया यूएस ने? देखो यूएस के ऊपर आज के टाइम पर प्रेशर इतना पड़ चुका है, सारी गलती जो बाइडन की बताई जा रही है कि जो बाइडन ने अपने जितने भी सोल्जर्स हैं उनको एकदम से निकाल लिया, अचानक से निकाल लिया है। इनफैक्ट डोनाल्ड ट्रंप ने तो ये भी ट्वीट किया, बोला कि देखो यहाँ पर इस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं थी जो बाइडन ने जो काम किया है, ठीक है, इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी, अभी जैसे चल रही थी चीज़ें चलने देते, ठीक है, एक तरीके से अफगानिस्तान को स्टेबल बनाकर निकलते तो ज़्यादा बेटर रहता, लेकिन अफगानिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी मेंटेन हुई नहीं और ये इन्होंने अपने सोल्जर्स को बाहर विड्रॉ किया और विड्रॉ करने की वजह से तालिबान ने अपना कंट्रोल वापस से पाया बीस साल बाद। और कंट्रोल पाने के बाद आप कह सकते हो लोग आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा परेशान है, लोग नहीं चाहते हम तालिबान के कंट्रोल में रहें, तो ये सारी चीज़ें आज के टाइम पर देखने को मिल रही हैं। अब क्या हुआ कि आपको मालूम होगा अभी दो दिन पहले अफ़गानिस्तान में एक दो बॉम्ब बड़े बड़े ब्लास्ट हुए, ठीक है, दो बॉम्ब ब्लास्ट हुए और उन बॉम्ब ब्लास्ट के अंदर अभी तक डेटा बताता है दो सौ लोगों की जान जा चुकी है। और फिर जब पता लगाया ये बॉम्ब ब्लास्ट किसने किया, तो वो बॉम्ब ब्लास्ट किया है I S I S के, के ने, ठीक है, जिसको हम लोग इस्लामिक स्टेट खोरासन भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, इन्होंने ये बॉम्ब ब्लास्ट किया और एक तरीके से बोला यह गया जो इस बॉम्ब ब्लास्ट है इसके अंदर अफगानिस तो मारे गए हैं, तालिबानीज़ भी मारे गए हैं, उसके बाद जो है बोला ये भी गया कि लगभग बहुत सारे अमेरिकन्स हैं उनकी भी जान गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखने की बात यह है, उसके बाद यहाँ पे अमेरिका के जब अमेरिकन्स मारे गए तो अमेरिका के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ, लोगों ने जो बाइडन को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया। उसके बाद जो बाइडन ने ये स्टेप उठाया है और एक तरीके से अब एयर स्ट्राइक करवा दी है अफ़गानिस्तान के अंदर। और जो एयर स्ट्राइक हुई है इसके अंदर लगभग जो ये एक तरीके से IS को टारगेट किया गया और यहाँ पर दो लोगों को एक तरीके से दो लोगों की जान गई है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। तो आपको ध्यान रखना है, यह अटैक हुआ था सैटरडे में। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर बताई जा रही हैं, तो आपको इसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है, ये अपडेट डेली बेसिस पर आता ही रहेगा कि क्या अपडेट चल रहा है अफगानिस्तान के क्राइसिस को लेकर, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा हुई हुई है। अगला आर्टिकल बात करता है वायरस ओरिजिन को लेकर। तो Biden, China will withhold critical details on virus origin. देखो आज के टाइम पर क्या है ना, ये इसके ऊपर काफ़ी चर्चा हो रही है। इसके ऊपर काफ़ी चर्चा कब से हो रही है, पिछले साल से हो रही है कि ये जो कोविड वायरस है, कोरोना वायरस ओरिजिन कहाँ से हुआ है। बार बार बोला जा रहा है चाइना की लैब से ओरिजिन हुआ है, लेकिन अभी रिपोर्ट फिर से फेल हो चुकी है। रिपोर्ट यहाँ पर दो बार फेल हो चुकी थी पहले भी कि चाइना की लैब से नहीं निकला है ये कोविड, ठीक है, एक तरीके से। तो यहाँ पर फिर से यहाँ पर एक रिपोर्ट ने यही चीज़ें बताई हैं, एक तरीके से बोला है यहाँ पर नहीं निकला है एक तरीके से, आ, मतलब कि चाइना के थ्रू ये जो वायरस है ओरिजिन नहीं हुआ। तो ये सारी रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि यहाँ पर एक तरीके से हम लोग पहले सोच रहे थे कि ये चाइना ने एज अ बायो वेपन इस्तेमाल किया है। बायो वेपन मतलब एक वायरस वगैरह को बनाना, वायरस बनाकर जो है दुनिया भर में छोड़ देना, दूसरी कंट्रीज़ को डुबा देना और अपनी कंट्री को ग्रो कर लेना। तो यहाँ पर पहले ये चल रहा था, लेकिन यहाँ पर बोला गया है नहीं, एज अ बायो वेपन नहीं है। बहुत सारी रिपोर्ट्स बताई थी हैं कि यहाँ पर एज अ बायो वेपन ये नहीं इस्तेमाल किया गया है चाइनीज़ ऑफिशियल्स के द्वारा। ये सारी चीज़ें बताई गई और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं जो कि बार बार यही बताता है कि ये एक बायो वेपन नहीं है, क्योंकि पहले जो क्रिटिसिज्म हो रहा था ये बायो वेपन है, डोनाल्ड ट्रंप का तो कहना यह है इसको चाइनीज़ वायरस बोल रहे थे लगातार, ठीक है। लेकिन यहाँ पर रिपोर्ट्स के अगर हम अकॉर्डिंग बात करें तो यहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं देखने को मिलेंगी, वो सब आर्टिकल के अंदर बताया गया। देन अब आते हैं इंपॉर्टेंट सेक्टर के ऊपर। तो आज संडे है, संडे में साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पेज आता है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर कोई भी आर्टिकल नहीं देखने को मिलेगा पढ़ने के लिए, ठीक है। कोई भी आर्टिकल नहीं है पढ़ने के लिए, आप लोग खुद एक बार गो थ्रू कर सकते हो, खुद एक बार देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं देखने को मिल जाएंगी, नहीं मिलेंगी, जो कि यहाँ पर आपको पढ़ने लायक दिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर वही वापस से आर्टिकल पे चर्चा हो रही है, यूएस जो है वो प्रेस करेगा चाइना को बार बार, ये जो कोविड नाइन्टीन ओरिजिन प्रोब है इसको लेकर कि जो ये इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो, ये सारी चीज़ें हों, वो सब चीज़ें यहाँ पर बात चल रही है, जो कि हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको मालूम होगा कल हमने एक आर्टिकल छोड़ा था, ठीक है। आर्टिकल हमने छोड़ दिया था, जैसे मैंने बताया था साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर कल आएगा तो डिस्कस करेंगे, वैसे आज आया नहीं है तो लेकिन डिस्कस तो हमें करना है क्योंकि वो आर्टिकल इंपॉर्टेंट था, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कल वाले न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया था कि इंडियन एस्ट्रोफिजिस्ट ने एक तरीके से एक रेयर इमेज को स्पॉट किया, एक रेयर इमेज देखिए जहां पर जो तीन ब्लैक होल्स हैं वो आपस में मर्ज हो रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले इस आर्टिकल में ये ब्लैक होल्स क्या हैं, ठीक है, जो कि मर्ज हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें। ये अवार्ड्स का आपको पिक्चर देखने को मिल जाएगा जो कि हमने अभी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले। ये पद्म विभूषण है, ये पद्म भूषण है और ये पद्मश्री अवार्ड है, ठीक है, जिसके बारे में हमने अभी डिस्कशन किया था, आपको मालूम होगा।
अब यहाँ पे इस आर्टिकल के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे थोड़ा सा डिटेल में। चर्चा क्या हो रही है कि हाल ही में देखने को मिला है तीन बड़े बड़े जो ब्लैक होल्स हैं वो आपस में मर्ज हो रहे हैं। ये आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर थ्री के अंदर आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिल जाएंगे जो कि सिलेबस में बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि science scientific innovation, discoveries, space technology, वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। न्यूज़ में क्या है, क्योंकि हाल ही में जो department of science and technology है इन्होंने रिपोर्ट किया कि जो इंडियन साइंटिस्ट है इन्होंने डिस्कवर कर लिया है कि तीन बड़े बड़े जो ब्लैक होल्स हैं वो आपस में मर्ज हो रहे हैं। और यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो मर्ज होना है ये अपने आप में एक रेयर चीज़ है, ठीक है। मर्ज होकर ये बना रहे हैं ट्रिपल एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियस। ये क्या होता है ये भी हम बात करेंगे। तो बहुत सारे जो एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियाई हैं ये आपको पेयर्स वाले देखने को मिल जाएंगे। पास्ट में हमने बहुत सारे इनको डिटेक्ट किया है, लेकिन ट्रिपल की बात करें, ट्रिपल एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियस हम लोगों ने नहीं देखा है। बहुत ज़्यादा रेयर देखने को मिलते हैं, मतलब देखा है पहले, बहुत ज़्यादा रेयर केसेस बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलते हैं। एक तरीके से बोला गया है बहुत ही ज़्यादा हैंडफुल डिटेक्शन है, मतलब बहुत थोड़े से इस टाइप के केसेस देखने को मिले हैं और उसी टाइप का केसेस अभी रिसेंटली यहाँ पर देखने को मिला। तो करंट मर्जर जो है यहाँ पर बोला गया है, साइंटिस्ट ने स्टडी करा जो यहाँ पर एक ये है एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियस, यहाँ पे बोला गया है दो बड़े बड़े एक तरीके से ब्लैक होल्स हैं, ठीक ठीक है, दो बड़ी बड़ी एक तरीके से स्पाइरल गैलेक्सीज़ हैं जिनका नाम दिया गया है। दो बड़ी गैलेक्सीज़ का नाम क्या है, एक है N G C double seven double three, दूसरा है N G C double seven three four. इनको डिटेक्ट किया गया तो यहाँ पर पता ये चलता है जो इनका ब्लैक होल्स है वो आपस में मर्ज होते हुए नजर आ रहे हैं। और तीसरा यहाँ पर जो जैसा तीन ब्लैक होल्स है तो तीसरा है N G C double seven sorry N G C double seven double three N करके यहाँ पर ये तीसरा वाला है, थर्ड वन वाला है, तो आपको ध्यान रखना है। तीसरा वाला एक सेपरेट गैलेक्सी है और यहाँ पर बोला गया यही जो हैं गैलेक्सीज आपस में मर्ज कर रही हैं, ठीक है। तीन जो ये एमर्जिंग होल्स ब्लैक होल्स हैं, ये जो ब्लैक होल्स आपस में मर्ज कर रहे हैं ये तीनों ही गैलेक्सीज़ का पार्ट हैं। आपको ध्यान रखना है ये जो तीनों ब्लैक होल्स जो है मर्ज करते हुए नजर आ रहे हैं ये तीनों ही यहाँ पर इस गैलेक्सी का पार्ट हैं। और जो ये गैलेक्सी है आपको तौकन कॉन्स्टिलेशन के फॉर्म में देखने को मिल जाएगी। ताउकन कॉन्स्टिलेशन क्या होता है, ये कॉन्स्टिलेशन लोकेटेड है southern hemisphere of the sky में। अब ये कॉन्स्टिलेशन क्या होता है सबसे पहले हम इसको डिस्कस करेंगे। देखो कॉन्स्टिलेशन यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से जो स्टार होते हैं स्टार से शेप बनती हुई नजर आती है। रात में आपने कभी बैठ बैठ कर देखा होगा स्टार से बहुत सारी अलग अलग प्रकार की शेप बन जाती है, ठीक है, उसको बोलते हैं कॉन्स्टिलेशन। कॉन्स्टिलेशन मतलब एक ग्रुप ऑफ स्टार है जो कि एक पैटर्न और पिक्चर बनाता हुआ नजर आता है। अभी आपको मालूम होगा पेगासस के बारे में चर्चा हो रही थी, पेगासस भी एक कॉन्स्टिलेशन के फॉर्म में देखा गया था। कभी लाइन बन जाता है, कभी मतलब अलग अलग फॉर्म्स बनती हुई नजर आती हैं। तो टोकन भी एक तरीके से आप कह सकते हो, टोकन क्या है, एक बर्ड है, साउथ अमेरिकन बर्ड है, जिसका पिक्चर आप लोगों ने आज के थंबनेल में देखा होगा, ठीक है। थंबनेल के लिए कुछ मिला नहीं तो यहाँ पर यही बेटर लगा। तो साउथ अमेरिकन बर्ड है जिसका पिक्चर आपने थंबनेल में देखा, वो भी एक कॉन्स्टिलेशन ऑफ स्टार है, वो भी एक तरीके से बर्ड का फॉर्म बना रहा था। तो आपको ध्यान रखना है इसको यहाँ पर देखा गया था एक बार सबसे पहली बार लेट सिक्सटीन सेंचुरी में बाय पीटरस प्लैंकिस के द्वारा, ऐसा यहाँ पे बोला गया। तो कॉन्स्टलेशन क्या होता है, I hope आप इसके बारे में समझ गए होंगे। तो यहाँ पर ये जो तीन एक तरीके से ब्लैक होल्स आपस में मर्ज हो रहे हैं, ये तीनों एक गैलेक्सी के पार्ट हैं और वो जो गैलेक्सी है वो टाउचन कॉन्स्टलेशन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। और मतलब कि ये इस वाली जगह पर है। ये जो कॉन्स्टलेशन है कहाँ पे लोकेटेड है, southern hemisphere of the sky में लोकेटेड है। ये कब दिखता है, अगस्त से लेकर अक्टूबर के बीच में आप लोगों को ये देखने को मिल जाता है कॉन्स्टलेशन। और आपको एक चीज़ और याद रखनी है, जो ये कॉन्स्टलेशंस हैं ये अलग-अलग प्रकार के जो ये मतलब स्टार हैं, ये अलग-अलग प्रकार की शेप बनाते रहते हैं। तो हमने अभी तक लगभग 88 जो कॉन्स्टलेशंस हैं उनको डिटेक्ट किया है, मतलब 88 शेप्स बनती हैं, ठीक है। 88 शेप्स बनती हुई नजर आई हैं स्काई के अंदर, ऐसा यहाँ पे बोला गया। रात के टाइम पर ऐसी शेप बनती हुई नजर आई है सितारों से। उसमें से लगभग जो 48 नंबर पर है वो यहाँ पर आप कह सकते हो ये वाला है तौकन वाला। तो आपको ध्यान रखना है तौकन एक साउथ अमेरिकन बर्ड है, उसकी शेप बनती हुई नजर आती है, ठीक है। तो उसी वाले एरिया में आपको ये एक तरीके से तीनों एमर्जिंग हॉल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ये जो ब्लैक होल्स हैं आपस में मर्ज करते हुए नज़र आ रहे हैं और बोला गया ये काफ़ी दूरी पर हैं, ऐसा नहीं है कोई पास में है, काफ़ी ज़्यादा दूरी पर आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये जो एक्टिव गैलेक्टिक न्यूक्लियर ये एग्जैक्टली क्या है, यहाँ पर क्या होता है, ये जो सुपर मैसिव बड़े बड़े जो ब्लैक होल्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पर आप देख पाओगे इनकी जो मर्जिंग है ये अलग ही तरीके से आपको देखने को मिल जाती है। और होता क्या है एग्जैक्टली, सबसे पहले आपको समझना यह है ब्लैक होल्स होते क्या हैं, ठीक है। ब्लैक होल्स के बारे में आपको बता देता हूँ, तो आपको मालूम भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा। ब्लैक होल आपको एक तरीके से एक पॉइंट देखने को मिल जाएगा स्पेस में। हमारे अंतरिक्ष में एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर जो ग्रेविटी है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, ग्रेविटी बहुत ज़्यादा हाई है। ग्रेविटी हाई होने का मतलब चीज़ों को अपनी तरफ खींच लेना। हमारी पृथ्वी पर के ऊपर भी ग्रेविटी है, अगर हम किसी चीज़ को ऊपर फेंकेंगे तो वापस से वो नीचे आ जाएगी। तो उस ब्लैक होल के अंदर बहुत ज़्यादा ग्रेविटी होती है, इनफैक्ट वहाँ पर वो सारी चीज़ें अपने अंदर खींच लेता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये जो ग्रेविटी है इसका कॉन्सेप्ट थ्योराइज किया था एल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1915 के अंदर, ठीक है। और टर्म दिया था जो ये ब्लैक होल, ये दिया गया था एक बार लगभग नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास एक अमेरिकन फिजिस्ट थे जॉन आर्की आर्कीबाल्ड व्हीलर, इनके द्वारा ये टर्म दिया गया था, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। ओके, नाउ यहाँ पर बोला गया यही ब्लैक होल्स आपस में मर्ज करते हुए नजर आएंगे, एक तरीके से गैलेक्सीज के अंदर पाए गए हैं और वह गैलेक्सीज भी आपस में कोलाइड हो रही हैं, टकरा रही हैं। अब यहाँ पर आपको देखने को यह मिलेगा कि ये जो दो ब्लैक होल्स हैं, यहाँ पर होगा क्या, जब ये दोनों गैलेक्सीज आपस में टकराएंगी, दो गैलेक्सीज हैं बड़ी बड़ी, ठीक है, इन दोनों के अंदर ये ब्लैक होल हैं, ठीक है, ये जो बड़ी बड़ी गैलेक्सीज हैं इनके अंदर यहाँ पर ये ब्लैक होल हैं। अभी जब दोनों गैलेक्सीज आपस में कोलाइड करेंगी, ये टकराएंगी, तो उनके जो ब्लैक होल हैं वो भी आपस में पास में आने लगेंगे, ठीक है। ये गैलेक्सी हो गई, ये छोटा सा ब्लैक होल है, ये गैलेक्सी हो गई, छोटा सा ब्लैक होल है। ये जब दोनों पास में आएंगे तो उनके जो ब्लैक होल हैं वो भी यहाँ पर पास में आएंगे, अपनी जो काइनेटिक एनर्जी है वो ट्रांसफ़र करते हुए जाएंगे। काइनेटिक एनर्जी मतलब ये जो मूव कर रहे हैं, पास में आ रहे हैं ना, ये जो मूव वाला मूव कर रहे हैं आगे, जो ये मोशन है, ये काइनेटिक एनर्जी रिलीज़ कर रहे हैं, आगे आगे बढ़ रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी रिलीज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये काइनेटिक एनर्जी एक तरीके से इनके ट्रांसफ़र होती हुई आएगी सराउंडिंग्स के अंदर। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ये डिस्टेंस है दोनों के बीच में, दोनों ब्लैक होल्स के बीच में, वो कम हो जाएगा। ऑब्वियसली बात है, जब पास आ रहे हैं, ये बढ़ रहे हैं आगे, तो उनका जो डिस्टेंस है वो कम हो जाएगा। और जो ये दोनों ब्लैक होल्स हैं, ये एक तरीके से यहाँ पर बोला गया कि होगा क्या, जब एक पर्टिकुलर पीरियड पर ये दोनों ब्लैक होल्स पास में आ जाएंगे तो दोनों ही काइनेटिक एनर्जी को रिलीज़ नहीं करेंगे, लूज़ नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस बात है, अब कोई मोशन नहीं हो रहा, कोई यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा है, कोई यहाँ पर आ, मतलब वर्क करता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी। मोशन आप कर रहे हो कोई, तो वहाँ पर काइनेटिक एनर्जी रिलीज़ हो रही है। तो यहाँ पर क्या है, काइनेटिक एनर्जी कोई रिलीज कोई लूज़ होगी नहीं, आपस में यहाँ पर ये मिलते हुए नजर आएंगे। इसको हम लोग बोलते हैं फाइनल पार्सेक प्रॉब्लम, ठीक है। फाइनल पार्सेक प्रॉब्लम बोलते हैं जब ये आपस में साथ में मिलेंगे और जब ये मर्ज करेंगे। लेकिन बोला गया एक तरीके से यहाँ पर जो ये तीसरा ब्लैक होल भी है, अभी तो हमने देखा ये दो ब्लैक होल की बात हो रही है, दो मर्ज हो रहे हैं, अभी हमने बात करी थी तीन मर्ज हो रहे थे, बिल्कुल। तो ये आपस में पहले जो दो ब्लैक होल मर्ज हो रहे हैं, इसमें जो ये तीसरा वाला है ना, तीसरा वाला इस दिक्कत को सॉल्व करेगा। ये जो पार्सिक वाली प्रॉब्लम वाली दिक्कत है, मतलब जो ये दोनों ब्लैक होल मर्ज कर रहे हैं, ये इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। तीसरा ब्लैक होल क्या होगा, जो ये दोनों गैलेक्सीज हैं आपस में बीच में आएंगी, ठीक है, एक तरीके से टकराएंगी आपस में, बिल्कुल साइड साथ साथ आ रही हैं। यहाँ पर क्या होगा, जो ये अनदर वाला तीसरा वाला जो ब्लैक होल है वो यहाँ पर इसके थ्रू पास हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है वो यहाँ पर पास होगा और एक तरीके से यहाँ पर ये फोकस ये रहने वाला है कि जो ये एक तरीके से जो ब्लैक होल जब पास होगा तो वो दोनों जो दूसरे वाले ब्लैक होल्स होंगे उनके मोमेंटम को थोड़ा सा दूर दूर रखेगा, थोड़ा सा अलग अलग रखेगा। तो इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ओके, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ये सारी चीज़ें बताई गई हैं कि हाँ ब्लैक होल्स आपस में मर्ज होते हुए नजर आ रहे हैं, ब्लैक होल्स क्या है, इनकी मर्जिंग कैसे हो रही है, कौन सी गैलेक्सीज के अंदर मिले हैं, कॉन्स्टिलेशन क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर ली है। ओके, आगे बढ़ेंगे। बोला जाता है देखो ये जो मतलब ब्लैक होल वगैरह, ये जो मर्ज वगैरह है, मर्जिंग का प्रोसेस, ये बहुत ज़्यादा आम है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर एक और ये देखने को मिला जहाँ पर तीन ब्लैक होल्स मर्ज करते हुए आपको नजर आएंगे। इनके नाम याद रखना, गैलेक्सीज़ के नाम याद रखना है, उन गैलेक्सीज़ के जो भी यहाँ पर गैलेक्सीज़ हैं उन वो भी मर्ज करती हुई नजर आएंगी। और यहाँ पर मर्जिंग का प्रोसेस कैसा होगा वो सब मैंने अभी आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो गया है लेकिन धीरे धीरे समझोगे, समझ में आ जाएगा। सारी चीज़ें नोट्स वगैरह वो सब मैंने डिस्कस कर सब दे दिया है आपको टेलीग्राम नोट्स वाले चैनल पर, तो उसको भी जाकर ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।